हेलो my dear student, आज हम पढ़ेंगे नीलोखेड़ी विकास योजना। इम्पॉर्टेंट है। तो देखिए, भारत के विभाजन के फलस्वरूप पाकिस्तान से आए गए विस्थापितों को बसाने की समस्या का समाधान हेतु हरियाणा प्रांत के नीलोखेड़ी में एक शरण स्थली बनाई गई। इस क्या थी ये? एक शरण स्थली थी। अगर पूछा जाए नीलोखेड़ी में क्या बनाई गई, एक शरण स्थली बनाई गई। इस क्षेत्र में केवल जंगल और दलदल था। इस क्षेत्र में केवल जंगल था और दलदल था। इसमें रहने और बसने हेतु बहुआयामी कार्यक्रम बना और पूरे क्षेत्र को विकसित करने की योजना बनाई गई, जिसके अंतर्गत ऊसर और बंजर भूमि को विकसित कर कृषि योग्य बनाया गया। साथ ही लोगों को बसाने का कार्य, रोजगार प्रबंध करने का कार्य किया गया। कृषि और कुटीर उद्योग को सहकारिता पर आधारित रखा गया, जिससे लोगों को सहयोग की भावना का विकास हुआ। कार्यक्रम के संचालन एस के डे इस प्रयोग को सफल होने पर इसे अपने आस-पास के अन्य क्षेत्रों में भी लागू किया गया। नीलोखेड़ी विकास योजना के कुछ पक्ष थे। लोगों को उनकी योग्यता अनुसार प्रशिक्षण देके लघु उद्योगों को बढ़ावा देना, लोगों को श्रम के साथ स्वावलंबी बनाकर स्वाभिमान पूर्वक जीने की प्रेरणा देना, रोजगार की व्यवस्था कर अधिक से अधिक लोगों को बसाना। तो ये था नीलोखेड़ी विकास योजना। और ये विकास योजना आपकी स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात की जाने वाली विस्तार कार्यक्रम था, प्रसार कार्यक्रम था, इटावा पायलट प्रोजेक्ट और नीलोखेड़ी विकास योजना, ये दोनों। तो आज के लिए बस इतना ही। कल हम लोग पढ़ेंगे क्लास में प्रसार शिक्षा व सेवाओं के उद्देश्य क्या है, प्रसार शिक्षा कहिए या विस्तार शिक्षा कहिए, उद्देश्य पढ़ेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, कल उद्देश्य के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।